हेलो दोस्तों, career point creation में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम राइनो सॉफ्टवेयर का Basic Interface सीखेंगे। अगर आप cad सीखना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो से हम बिल्कुल ही स्टार्टिंग से राइनो सॉफ्टवेयर सीखने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, हम राइनो सॉफ्टवेयर को ओपन करेंगे। दोस्तों, ओपन करते ही हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस शो होता है। इस इंटरफेस को कहते हैं फोर व्यू पोर्ट, जिसमें टॉप, फ्रंट, राइट और पर्सपेक्टिव व्यू होता है। दोस्तों, टॉप व्यू में हम जो डिज़ाइन बनाते हैं सिर्फ इसका टॉप व्यू दिखता है, सिर्फ ऊपर वाला पोर्शन दिखता है। फ्रंट व्यू में दोस्तों फ्रंट वाला पोर्शन दिखता है सिर्फ, राइट व्यू में राइट वाला और पर्सपेक्टिव व्यू में थ्री डी पूरा, मतलब कि हम डिज़ाइन देख सकते हैं पर्सपेक्टिव व्यू में, जिसे हम थ्री डी व्यू भी कहते हैं। अब दोस्तों हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है। इस ऑब्जेक्ट को हम अगर टॉप से देखेंगे तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा हमें। अगर हम फ्रंट व्यू से देखेंगे इसे तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। किसी भी व्यू में जाने के लिए हमें उस व्यू पर डबल क्लिक करना होगा। अब दोस्तों ये जो पर्सपेक्टिव व्यू है इसे हम थ्री डी व्यू में कह सकते हैं, जो कि हमें पूरा थ्री डी ऊपर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं सब कुछ हमें इस पर्सपेक्टिव व्यू में दिख सकता है। अब दोस्तों पर्सपेक्टिव व्यू के पास में जो ये एरो आ रहा है यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। फर्स्ट है यहाँ पर वायरफ्रेम का, शेडेड का, रेंडर्ड और ऐसे काफ़ी सारे यहाँ पर ऑप्शन है। तो हम इसमें वायरफ्रेम सेलेक्ट कर लेंगे। तो जो हमारा ऑब्जेक्ट था अब उसकी सिर्फ बाउंड्रीज हमें दिखाई दे रही है। अब अगेन हम इस एरो पे क्लिक करेंगे, अब हम शेडेड पे क्लिक कर देंगे। अब जो हमारा ऑब्जेक्ट था वो बिल्कुल शेडेड में आ चुका है। दोबारा हम क्लिक करेंगे एरो पे। अब ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है ये अब कलरफुल हो चुका है। दोस्तों अगर हम डिज़ाइन को कलर करते हैं तो वो रेंडेड में शो होता है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर जो मैंने लिखा है टॉप, फ्रंट और राइट, इसको मैंने रेड कलर में रेंडेड कर दिया है और बाकी का जो ऑब्जेक्ट है वो सिल्वर कलर में हमें शो हो रहा है। अब दोस्तों ऐसे कई सारे यहाँ पर ऑप्शन है, जैसे कि घोस्टेड। घोस्टेड में करेंगे तो ये शेडेड भी होता है और हल्का वायरफ्रेम भी होता है। ऐसे करके दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे हैं, आप अपने सिस्टम में थोड़ा प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं। हमारा जो इम्पोर्टेंट होता है वो वायरफ्रेम, शेडेड और रेंडरेड होता है। दोस्तों ये तीन ही हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं। दोस्तों शेडेड हमारा डिफ़ॉल्ट रहता है, आप कुछ भी ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो हमेशा उसे शेडेड पे करना। अब दोस्तों हम माउस का थोड़ा देख लेते हैं कि यहाँ पर माउस किस तरह से यूज़ होता है। दोस्तों माउस में टोटल तीन बटन होते हैं, एक लेफ्ट क्लिक, दूसरा राइट क्लिक और तीसरा स्क्रॉल बटन। अगर हम स्क्रॉल बटन को आगे और पीछे करेंगे तो ये जूम इन होगा और जूम आउट होगा। आगे पीछे करने से जूम इन और आउट होगा। राइट क्लिक से क्या होगा, हमारा ग्राफ जो है वो मूव होगा, हम डिजाइन के आगे पीछे ऊपर नीचे सब देख सकते हैं। राइट क्लिक से राइट क्लिक प्रेस करके रखेंगे और माउस को हम हिलाएंगे तो ये ऊपर नीचे आगे पीछे होगा।
अब दोस्तों लेफ्ट क्लिक से क्या होगा कि लेफ्ट क्लिक से जो हमारा डिज़ाइन है या ऑब्जेक्ट है वो हमारा सिलेक्ट होगा। तो लेफ्ट क्लिक करेंगे हम तो ये हमारा सिलेक्ट हो चुका है। अब इसे हम मूव करेंगे तो लेफ्ट क्लिक करके इसे प्रेस करेंगे और प्रेस करके इसे हम मूव करेंगे। ये ऊपर नीचे आगे पीछे हम जहाँ मर्जी से मूव कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं अगली वीडियो में।